स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल साइंस to technology में। मैं अनुपम विपुल आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आज के शो कैमरा Tuesday में। आज हम लोग बात करेंगे VFX of glowing things, यानी कि कोई चीज़ सीजीआई में ग्लो कर रहा है तो उसे कैसे किया जाए। तो हिसाब ये समझिए कि Problem ये है ना कि लाइट बहुत फास्ट होता है। आप शॉकवेव अगर सीजी में दिखाना चाहते हैं या डस्ट पार्टिकल दिखाना चाहते हैं, उसमें एक स्पीड होता है कि वो एक जगह पे है, दूसरे जगह जाएगा, रिएक्ट करेगा, तो थोड़ा टाइम मिलता है। कैमरा में आप मान लीजिए सिक्सटी एफ पी मतलब एक्शन सीन है, उसे सिक्सटी एफ पी एस पर शूट कर रहे हैं तो सीन्स मिलता है, उसके ऊपर ओवर कर ले करने का मिलता है। लाइट वैसा नहीं होता, लाइट इंस्टेंटेनियस होता है। जैसे कि कुछ फ्लैश हुआ, वो कितना देर में कास्ट करे, कुछ देर नहीं होता सर, वो फ्लैश हुआ कास्ट किया, तो इसका मतलब असर होता है कि टाइम आपको नहीं मिलता है। हर सीन लिंक होना चाहिए, यानी कि इस सीन में आप दिखा रहे हैं कि एक फ्लैश बैंग का आपने एनिमेशन डाल दिया कि वो बूम हुआ, तो उसका लाइट ऐसा आप दिखा नहीं सकते कि लाइट आ रहा है धीरे धीरे करके सीजीआई आर्टिस्ट पेंट करेगा, उसको एक सीन में पेंट करना पड़ेगा। और वो समझिए लाइट के साथ सबसे बड़ा ट्रिक ये होता है कि वो अपना शेडो और अपना रिफ्लेक्शन कास्ट करता है। तो बोलेंगे लाइट से शेडो कौन सा आता है, आप ये समझिए कि शेडो जो होता है कॉन्ट्रास्ट होता है, यानी कि जहाँ पे लाइट नहीं पड़ रहा है, तो जैसे मैं यहाँ खड़ा हूँ, यहाँ पे एक लाइट है नॉर्मल सा कूल वाइट करके, तो यहाँ एक शेडो बन रहा है उसका। अब मान लीजिए इधर से कोई दूसरा लाइट है, वो अलग कलर का शेडो यहाँ बनाने लगेगा। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि उसका शेडो अलग, मतलब कास्टिंग जो हो रही है वो अलग-अलग कलर अलग-अलग इंटरेक्ट भी कर सकते हैं, तो वो सब भी आपको डालना पड़ता है। यानी आप जब भी ध्यान से देखते हो क्रिकेट में कि जहाँ चार स्टेडियम के बड़े लैंप रहते हैं, हमेशा चार शेडो साथ अच्छा चलता रहता है, तो वही ध्यान देने वाली बात होती है कि शेडो अलग-अलग तरीके से लाइट के हिसाब से बनता है। फिर आपका रिफ्लेक्शंस हो गया, कांच ऊँच, मतलब मैंने आपको पहले ही बताया, वीएफएक्स वाले अपने मेरे देखे होंगे तो, कि कांच सीजीआई आर्टिस्ट को आप दिए तो उसका ब्लड प्रेशर बढ़ जाएगा और नहीं किया जा सकता, तो लाइट तो उसका एम्पलीफाई करता है। और ये सारा चीज़ इंस्टेंटेनियसली होता है, यानी कि कुछ भी हुआ इफेक्ट, जैसे आपने प्यों इफेक्ट मारा, वो एक ही, एक ही फ्रेम में आपको सारे उसमें ड्रॉ करना पड़ेगा, तो बहुत दिक्कत होता है। और बात है कि बहुत ख़राब लगेगा अगर ये प्रॉपरली नहीं किया। जैसे कि ये Brahmāstra का एक सीन था, मतलब आप देखिए वहाँ पे उतना बड़ा चीज़ ग्लो कर रहा है, एक बंदा ब्लैक क्यों है भाई, कास्ट क्यों नहीं कर रहा है? और रही बात है कि बजट का, मतलब बजट क्या कहें, मतलब इस सब पिक्चर में इतना पैसा लग रहा है और ऑड लगता है कि पैसा तो हम बोल भी नहीं सकते पैसा नहीं था इनके पास, मतलब होता है ना एफर्ट नहीं डाले थे, तो एकदम पूरा फेक लगता है। बहुत सारे सीन से शुद्ध फेक लग रहा है। और जबकि इसी पिक्चर के कुछ कुछ सीन में थोड़ा मेहनत किया या पता नहीं किसी ढंग के आर्टिस्ट को मिल गया होगा काम, तो उसने थोड़ा मेहनत किया तो अच्छा दिखता है। और वही समझिए कि बहुत आसानी से पता चल जाएगा फेक है, क्योंकि लाइट जो आप ग्लो कर, जैसे ये सब स्टार वॉर्स का सीन है, तो इन्होंने मतलब समझिए शुरू से ही उसमें लाइट इस्तेमाल कर रहे हैं, यानी कि ये जो रॉड है उसमें लाइट है खुद का, सीजी से उसे इन्हेंस कर सकते हैं, लेकिन आप ये नहीं कि वहाँ लाइट नहीं है, आप ज़बरदस्ती का लाइट डाल दो, नहीं होगा। वो सब जैसे स्विंग कर रहा है, जो उसका फील आ रहा है वो फील नहीं आएगा, लाइट उस तरह से रिफ्लेक्ट नहीं करेगा। सीजीआई में आप आराम से ये कर सकते हो कि वहाँ थोड़ा सा रिफ्लेक्शन उसे बढ़ा सकते हो, बढ़ाने में कोई दिक्कत नहीं है। सीजीआई में आप बोलो भैया अरे यहाँ लाइट थोड़ा कम लग रहा है बढ़ा दो, बम बम हो जाएगा। लेकिन अगर है ही नहीं, पेंट करो, वो हमेशा नकली लगेगा। तो ये समझना बहुत ज़रूरी होता है। और हम लोग को ग्लोइंग चीज़ बहुत अच्छा लगता है। ये बहुत पुराने पिक्चर का, अ, वी एफ एक्स है, कैप्टन अमेरिका <laughs> का। I know captain America नहीं है, आप लिखो क्या है वो। तो वही समझिए Problem यही कि लाइट चाहिए हम लोग को, लाइट इंस्टेंटेनियस रिएक्ट करता है और रिफ्लेक्शन रिफ्लेक्शन तो बैंड बजा देता है। तो इसीलिए हम लोग को कुछ ट्रिक लगाना पड़ेगा।
तो ट्रिक ये होता है कि ऐड ऑन कर दो ना भाई, मतलब लाइट का मैं आपको सीजीआई में बार बार एक ही चीज़ बता रहा हूँ कि किसी भी चीज़ को ऐड करना किसी भी फ्रेम पे बच्चों को खेलने की चीज़, जैसे मेरा यही फ्रेम देख लिया, मैं कुछ नहीं करता हूँ रेंडरिंग वेंडरिंग में, तब भी यहाँ देखिए एक लोगो डाल दिया, कोई टेंशन नहीं है। कुछ कुछ कैमरा में तो आपको डायरेक्ट ऑप्शन मिलता है कि कैमरा में ही पीएनजी डाल दीजिए, वो लोगो वीडियो ऐड कर देगा। तो ये समझिए ऐड करना बहुत आसान होता है। तो वही समझिए लाइट का रिफ्लेक्शन और शेडो जो है वो थ्री डायमेंशनल होता है, यानी कि जैसे आपने यहाँ सीन बना दिया, ठीक है, यहाँ पे कुछ हुलुलुलु हो रहा है, ठीक है हो रहा है, लेकिन भाई उसका शेडो क्यों नहीं कास्ट हो रहा है, आपका ये क्यों इतना डार्क है, मतलब कि घर है, घर पूरा डार्क है और ऊपर में इतना लाइट जल रहा है, भाई वो सीजीआई पेंट किया हुआ है, वहाँ पे कुछ नहीं जा रहा है। यहाँ के घास उसमें ज़बरदस्ती थोड़ा सा एक लेयर डाला हुआ है, ग्लो बढ़ाया हुआ है, नहीं आता है, हमेशा लगता है फेक है। अब वही देखिए कि अगर आप सूट बना रहे हैं, जैसे कोई बंदा ग्लो कर रहा है, उसका सूट में एलईडी देखिए, उसके चेहरे पे जो रिफ्लेक्शन आता है, मार आप पैसा खर्च कर दीजिए, मार आप रेंडर फार्म डाल दीजिए, वो ढंग से रिफ्लेक्शन आप नहीं ला सकते। उसको लाने का एक ही तरीका सीजीआई में कि पूरा सीन सीजीआई हो, जो कि आजकल कई बार किया जाता है, लेकिन अगर आपके पास वो ऑप्शन नहीं है कि पूरा सीन ही सीजीआई कर दो, तो आपको ऐसे एलईडी ही डालना पड़ेगा, क्योंकि ये रिफ्लेक्शन जो रहा है क्योंकि थ्री डायमेंशनल है ना आपका, जैसे ये जगह पे पूरा थ्री डायमेंशनल, आप साइड से प्रोफाइल ये थ्री डायमेंशनल, तो लाइट उस हिसाब से फॉल ऑफ करता है। ये सब सीजीआई में डालना बहुत मुश्किल होता है। जैसे यही बोल रहा था Brahmāstra का एक सीन में इनको, मतलब बहुत सारे सीन में इनके पास बुद्धि थी कि लाइट डालना है तो लाइट डालो, जैसे कि था कि जमीन में आग लग रहा है, ठीक है, तो आग के लिए वहाँ एलईडी पैनल्स लगाए गए, वो इफेक्ट आ रहा है, तो चेहरों पे वो ग्लो आ रहा है, और उसको सीजीआई से आप बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं, वो सब बल्ले बल्ले, लेकिन रहेगा नहीं सीन में, मारा पोचाड़ा कीजिएगा नकली लगेगा। जैसे वही देखिए दोनों एक ही पिक्चर का है, इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि इन्होंने बहुत से बहुत सारे सीन में जैसे कोई कवच वच है, कवच में ब्लू कलर का ग्लो मतलब एलईडी डाला हुआ है ताकि वो रिफ्लेक्शन आता रहे सही से। तो समझना वही ज़रूरी, इसे पेंट नहीं कर सकते पोस्ट में, ये समझ के ही घुसना होता है। जैसे इसमें किसी ने अरे हाँ सर हम सीजीआई में कर देंगे, नहीं होगा सर। ये करने के लिए इसका सबसे आसान तरीका होता है कि ड्रोन रखा जाता है, जो ड्रोन यहाँ पे घूमते भी रहते या उसका लाइट भी सिंक रहता, तो वो धीरे धीरे कास्ट करते हैं, अच्छा से हो जाता। और आजकल के टाइम में ये बहुत पहले से करने की कोशिश की जाती थी, लेकिन बात था कि पहले जो इनकैंडेसेंट बल्ब आते थे वो बहुत ज़्यादा ये होते थे, क्या बोलते हैं, गर्म होते थे, तो एक्टर उक्टर के ऊपर डालते, भले आप तार से बिजली दे दो लेकिन ज़्यादा देर रख नहीं पाएंगे ना, गर्म हो जाते थे। आजकल एलईडी बहुत हल्का हो गया है, बहुत कम पावर में चलता है, आप बहुत लाइट भी देता है, तो आराम से आप कर सकते हैं कि पूरा एक्टर को ही कवर कर सकते हैं। ये फैंटफोस्टिक के बारे में ये लोग ट्राई कर रहे थे, मतलब VFX बहुत अच्छा है उसका कंपेयर टू, क्योंकि बोल रहे हैं ना ऐसा लाइट आप दिखा रहे हो तो ये जब कैरेक्टर फ्लेम ऑन करता है तो सीजीआई आर्टिस्ट इसके ऊपर आग पोत देता है, नहीं भी पोता तो इसको पूरा रिप्लेस करके सीजीआई डाल देते हैं, लेकिन उसको रिफ्लेक्शन का नहीं टेंशन है, क्योंकि रिफ्लेक्शन ये एलईडी कास्ट कर रहे हैं, तो सही में लाइट है, सही में इफेक्ट दिख रहा है। तो यही एड ऑन करना आपको बहुत समय, और जैसे ही आप ये सब करते हो रियल वाला फीलिंग आ जाता है कि अगल बगल चीज़ रिफ्लेक्ट, और यही मान लीजिए कांच के आसपास से गुजर रहा है, कांच कैसे रिफ्लेक्ट करेगा, वो रहेगा सीन में रहेगा सर, आपको बस इसके ऊपर पुचाड़ा करना है। बोला ऐड ऑन करना बल्लों के बच्चों के खेलने की चीज़ है, हटाने में बैंड बच जाएगी। और लाइट का जो इंटरेक्शन है वो आप कितनों हाई तो कर लीजिए, अच्छा से अच्छा सुपर कंप्यूटर बोलेगा भाई पूरा सीन थ्री डी दो, हमें मत बोलो कि टू डी का कैमरा से सीन निकाल रहे हैं उसे आप थ्री डी के हिसाब से पेंट करो, वो नहीं होने वाला।
तो ऐड ऑन करने की जाता है, इसीलिए शूटिंग के टाइम में ही लाइट डालने की कोशिश की जाती है, नहीं तो ऐसा फेक लगेगा कार्टून जैसा। अब बात करते हैं एफर्ट का। तो आप ये देखिए जैसे वंडर वुमन है तो उन्होंने लैसो पे मेहनत किया ना, आप बोलोगे भाई लैसो का कलर अलग अलग रहा है, वो उससे उतना फर्क नहीं पड़ता, बस एक रेफरेंस मटेरियल होना चाहिए कि ऐसा दिख रहा था कि उसका देखिए अब सूट के पास में जो ग्लो कर रहा है वो ग्लो का आप मार सीजीआई में कोशिश के लिए दिक्कत हुआ, लेकिन हम बोलेंगे यहाँ तो ज़्यादा ग्लो लग रहा है उसमें कम लग रहा है, बोले ना कम करना आसान है, नहीं है तो ऐड करने में बैंड बचेगा तो फेक लगेगा, लेकिन अगर है और आपको लग रहा है ग्लो ज़्यादा है वो आप ह्यू सैचुरेशन लाइटनेस कंट्रोल करके कर सकते हैं, और बहुत ज़्यादा है तो मास्क ही कर दीजिए, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। लेकिन अगर नहीं है वो हमेशा नकली लगेगा। जैसे ये डॉक्टर स्ट्रेंज में देखिए वो लोग उतना मेहनत किए कि एलईडी का रिंग बनाए, प्लस उस एलईडी रिंग में कंट्रोल डाले ताकि वो घूमता रहे। ऐसा क्यों कर रहे हैं, देख रहे हैं एलईडी घूम रहा है, क्यों कर रहे हैं? क्योंकि यहाँ जो मेटल सब है ये सब मेटल में लाइट ऐसे ऐसे जा रहा है, ध्यान से आप देखिए कि लाइट इसमें गोल गोल हो रहा है। ये आप मार किसी सीजीआई आर्टिस्ट को बोल दीजिए वो नहीं डालने वाला है, बोले हाँ मैं एक एक रॉड को लूँ, उसको कैमरा मैच करूँ, उसका शेडो बनाऊँ, फिर उसका ना ना नहीं नहीं होना है। <laughs> तो शांति से, इसीलिए एलईडी में इतना खर्च किया। अब वही समझिए कि अगर वो छोटा सा स्टेप है कि भाई आप आप करोड़ों करोड़ों के एक्टर्स एक्ट्रेसेस को ले रहे हो, वो एलईडी आपके लिए खर्चा नहीं होगा। हाँ भाई क्यों लूट गए, एलईडी खरीदने गए थे, ऐसा नहीं होगा। तो एक रिंग लिए, एलईडी डाले, उसको बस कंट्रोलर लगाए, गोल गोल घुमाए, बल्ले बल्ले। जैसे वंडर वुमन को आप अफोर्ड कर सकते हो, गैल गैडोट को अफोर्ड कर सकते हो, तो एक एलईडी वाली लड़ी लाने में आप लूटोगे नहीं। तो कॉन्टेक्स्ट ये रहता है कि बजट, टाइम ये सब अलग से अलोकेट किया जाता है। सीन के साथ सीन डिज़ाइनर बैठ के डिसाइड करते हैं कि अच्छा हमें ये सीन में ये इफेक्ट चाहिए, इसको अच्छे से कैसे कर सकते हैं, कम दाम में कैसे कर सकते हैं, क्या कम हाई स्पीड से कैसे कर सकते हैं। और यहाँ पे जो लोग शॉर्टकट मारते हैं आपको तुरंत इफेक्ट देख के लग जाएगा। जैसे मतलब Brahmāstra के कुछ कुछ इफेक्ट्स हैं कि हाँ भाई मेहनत किया है, कुछ कुछ देख के लगे भाई पैसा नहीं था क्या पाँच रुपये तुम्हारे पास। लिटरली एलईडी सस्ता चीज़ है आज के टाइम में, और आप बोल रहे हो कि हम रेड कैमरा में शूट कर रहे हैं, इसमें शूट कर रहे हैं, उसमें शूट कर रहे हैं, और आप बोल रहे हो एलईडी खरीद में आप लूट जा रहे हैं। और ऐसा भी नहीं कि आपको वाइट एलईडी चाहिए, खासतौर पे पार्टिकल इफेक्ट में तो वो भी टेंशन नहीं है। अगर ऐसा होता है ना कि वाइट एलईडी, वाइट एलईडी बहुत महंगा होता है, अच्छी क्वालिटी का जो सिनेमा लेवल का हो बहुत महंगा होता है। ब्लू सब कोई टेंशन नहीं, मोनोक्रोमेटिक एलईडी फ्री का मिलता है। तो वही समझिए। और VFX का जो सबसे कॉमन मिस्टेक है, जैसे कि पठान जो है, पठान के कुछ कुछ सीन देखिएगा बोलेगा थोड़ा मेहनत किया है, कुछ कुछ सीन देखिए भाई क्या तुम 2009 का वीडियो गेम्स उठा के ले आए हो। तो वही समझिए, क्योंकि garbage in equals garbage out. आप आर्टिस्ट को ये फुटेज दीजिएगा, वो बोलेगा हम इसको चकाचक कर देंगे। आप यहाँ पे हलवा दे दीजिएगा, वो कुछ नहीं कर सकता। Garbage in equals garbage out. Bollywood इतना ज़्यादा पैसा लगाने के बाद भी क्यों नहीं अच्छा कर पाता, कारण वही है, वो कचरा दे देते हैं। VFX आर्टिस्ट को बोलते हैं भैया तुम उससे ठीक करो, क्या ठीक करेगा? वही बोल रहे हैं, ये एफर्ट डालना कि वहाँ पे कोई सीन लगाए, कहीं पे उसका क्लीन पेट बनाया जाए, फिर उस पर एलईडी किया जाए, ये सब एफर्ट से हम लोग भागते हैं, तो आउटपुट आता है हलवा। तो यही एफर्ट बार बार घुमा फिरा के जितने भी टेक्निकल साइड है पिक्चर के, घूम फिर के यही आता है। आप एफर्ट डालोगे बम बम मिलेगा, एफर्ट नहीं डालोगे बोले यार नहीं आया, मजा नहीं आया। अब आपको मैं सबसे बेस्ट एग्जांपल दिखाता हूँ इस technology का, Watchmen. यानी मुझे ये पिक्चर बहुत पसंद है, मतलब मैंने तो फोर के ब्लू रे खरीद के रखा हुआ है इसका। तो वही समझिए, इसमें Dr. Manhattan का जो कैरेक्टर है ये कैरेक्टर जो है ये हमेशा ग्लो करता है। कैसे ग्लो दिखाओगे आप? सीजीआई में आप सोचोगे हम पोत देंगे, रिफ्लेक्शन सही से नहीं आएगा, तो इनको सॉल्व करने का सीधा तरीका एलईडी पोत दो। अब यहाँ पे ये एक सीन है, ये सीन में है कि वो, अ, टेलीपोर्ट करके आते हैं, ठीक है। अब वो अपना ठीक करते हैं, लेकिन बोलते हैं सब लोग बोलते हैं कि अरे आपका ग्लो बहुत ज़्यादा, टीवी में अच्छा से नहीं आएगा, वो तुरंत ग्लो कम कर लेते हैं, लाइक is that better. अब ये किया कैसे गया? ये बंदा तो ऑब्वियसली इसको सीजीआई से उससे ये किया गया, क्या बोलते हैं, रिप्लेस किया गया, लेकिन यहाँ पे एलईडी का जो कंट्रोलर था वो कंट्रोलर उसको आराम से कि हाँ ये सीन है, सीन का जैसे वो बोला कि is this better, तो उसने टोन डाउन कर दिया एलईडी को, अगल बगल लोगों का रिफ्लेक्शन कम हो गया। ये इफेक्ट आप मार हाई तौबा कर लीजिए, सीजीआई में नहीं आएगा। और हाँ, किसी सीजीआई आर्टिस्ट को बोलिए कि भैया ब्लैक सूट में ब्लू कलर का लाइट कैसे रिफ्लेक्ट करता है, बोले क्या फूक रहे हो भाई, नहीं नहीं हमें भी बताओ क्या मिल रहा है आजकल ऐसा। तो वही समझ। अब फिर देखिए इसका ये बड़ा बल्ब ये लोग क्यों लगाए, बात यह था कि मैनहट्टन जो है अपना साइज़ बड़ा कर सकते हैं तो उसका ग्लो भी बड़ा होगा, तो रहा पर यहाँ पे कटौती कर सकते थे, नहीं, एक बड़ा सा बलून लगाया जो रफली उसके चेस्ट वाले एरिया में, अ, को रिप्रेजेंट करेगा, उस पर पूरा लाइट डाले और वही लाइट कास्ट कर रहा है। फ़ायदा जितने भी एक्टर्स एक्ट्रेसेस हैं बगल में वो उस बलून को देख रहे हैं तो आई लाइन मैच कर रहा है। दूसरी बात उसका जो लाइट कास्ट हो रहा है वो कास्ट का ओरिजिनल ग्लो आ रहा है, और फिर जब वो श्रिंक करके नॉर्मल आता है तो वहाँ नीचे वो दिया जाता है एलईडी लोग <laughs> रिमोट कंट्रोल से ऑन ऑफ ऑन ऑफ करते हैं, वही समझिए। और फिर देखिए Dr. Manhattan का क्लोन भी है, तो क्लोन्स भी बनाए गए, उनके लिए भी एलईडी लगाया गया। अब देखिए क्लोन जो पीछे से ग्लो कर रहा है, आप मार सीजी में कर लीजिए, बोले ये तो सीजी पेंटेड है, सीजी पेंट ऊपर किया गया है, लाइट रिफ्लेक्शंस वहाँ था, मतलब उसके पीछे वाला जितना सीन का जैसे ज़मीन देखिए, दीवार देखिए, कांच देखिए, वो कांच सब में उनको कुछ नहीं करना है, है रिफ्लेक्शन सब में बहुत हुआ। जैसे मान लीजिए कोई कांच बहुत पास था और बहुत शार्प आया तो उसमें एलईडी दिखने लगा, कुछ नहीं करेंगे, उसके ऊपर एक ब्लर मास्क लगा के ब्लर कर देंगे, काम खत्म। तो वही समझ, ये 2009 में किया गया है, इतना मेहनत इन्होंने किया, सिर्फ एलईडी, मतलब कोई मैजिक technology नहीं, हुलुलुलु नहीं, इतना एलईडी इन्होंने खूब पोता, लेकिन उसका फ़ायदा मिलता है। ये पिक्चर आपको पिक्चर आपको पसंद हो चाहे नहीं हो उसको बात हटाते हैं, लेकिन इसका वीएफएक्स जो है खासतौर पे Dr. Manhattan का, आप लोग में से कोई नहीं बोल सकता कि भैया उन्होंने मेहनत नहीं किया और अच्छा ना लगे। मतलब वीएफएक्स के हिसाब से देखिए, पिक्चर हटाइए, मूवी हटाइए, स्टोरी हटाइए, लेकिन as a tool, as a hard work, वहाँ पे आप बोलोगे भाई से किया है, और ये दिखता है इतना सीन में मेहनत किया। और ये सीन आप अगर आप वीएफएक्स आर्टिस्ट को देते हो जिसमें एलईडी है, रिफ्लेक्शन दिख रहा है, सीजीआई आर्टिस्ट बोलेगा मैं समझ गया आप क्या चाहते हो, मैं समझ गया, मैं इसे अच्छा से करके दे देता हूँ। जैसे मैंने आपको इसमें भी बताया टॉम क्रूज वाले के टॉप गन में क्यों था उतना अच्छा, मतलब वो डार्क स्टार इतना अच्छा क्यों लग रहा था, क्योंकि बनाया गया और मॉडल दिखाया गया आर्टिस्ट को कि देखो भैया ये मॉडल हमें चाहिए, तुरंत वो आर्टिस्ट वाला हम संभाल लेंगे। ये समझना बहुत ज़रूरी होता है। और ये समझिए 2009 में बताया गया था, ऐसा भी नहीं मतलब लेटेस्ट एंड ग्रेटेस्ट अवतार technology 2009 है भाई, और इतना बढ़िया बना दिया। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि अगर आप मेहनत करते हैं सीन के कंपोजिशन में, थॉट में, दिखता है, आउटपुट आता है। और आज के टाइम में ये नहीं बोल सकते कि हम बड़े बड़े एक्टर एक्ट्रेसेस को हायर कर सकते हैं लेकिन एलईडी का एक लड़ी नहीं खरीद सकते। मतलब ऐसे ऐसे वो आग लगा रहा है, आग का इफेक्ट जा रहा है, मतलब भाई सही में तुम्हारे पास एलईडी लड़ी खरीद के लगाने का नहीं था। आजकल तो कंट्रोलर वाले भी आते हैं जिसमें एक एक एलईडी कंट्रोल रहता है, मतलब हर एलईडी में कंट्रोलर रहता है, जो कि आपको उसमें दिखाया था, क्या बोलते हैं, डॉक्टर स्ट्रेंज वाले में था कि एलईडी ऐसे सर्कल कर रहा है, वो सब भी आजकल हो जाता है कम दाम में, और वो भी कर सकते हैं, आरजीबी के साथ भी कर सकते हैं, कीबोर्ड सब में आते हैं भाई, ऐसा इतना कॉमन technology, आराम से आप ये कर सकते हैं कि इफेक्ट है, जैसे पहले ब्लू हुआ, फिर रेड हुआ, फिर ग्रीन हुआ, ये सारे इफेक्ट कर सकते हैं। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है। लाइट आप सीन में डालेंगे, कैमरा में रिफ्लेक्शंस कैच हो जाएंगे, बाद में उसके ऊपर आप वीएफएक्स से पेंट कर दीजिए, बल्ले बल्ले रहेगा, अच्छा लगेगा, लोग सेल कर लेंगे, मतलब आपको लगेगा कि हाँ मैं एक सीन देख रहा हूँ, नहीं तो लगे भाई तुम्हारा वीएफएक्स बहुत ख़राब है। कारण वही है, लाइट का रिफ्लेक्शन इंस्टेंटेनियस होता है। पानी के ऊपर से दिखा रहे हैं महाराज जी, पानी के ऊपर से आग लगा रहे हैं, और पानी अभी भी काला का काला ही है। क्यों? क्योंकि वहाँ एलईडी नहीं थी, एलईडी डाल देते पानी चमक जाता, और वो चमक आप किसी सीजीआई आर्टिस्ट को देते तो वो बोलता अच्छा ठीक है सर, सर एलईडी दिख रहा है, मैं उसे ब्लर कर देता हूँ बढ़िया, लेकिन फील आता, फील नहीं आ रहा, उसे ऐसे ऐसे आग आग, हम लाइक मूर्ख बना रहे हो तुम, करोड़ों लेके बस मूर्ख लगा रहे हो। अब बोलते हैं हम स्टार वार्स वाले, हम लाइक स्टार वार्स में ऐसा सीन किया जाएगा ना, सीधे डायनामाइट लेके लोग फोड़ देंगे पीछे से। तो वही, और स्टार वार्स में समझिए पुराने वाले में भी, और उस टाइम एलईडी नहीं थी, इनकैंडेसेंट लाइट से वो लोग जुगाड़ करके लगाते थे, करना पड़ता था। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि अगर आप सीन में ही कर लेते हैं, कैमरा में, जैसे कहते हैं ना बिफोर कैमरा, बिफोर कैमरा आप कर लेते हो, सारा Problem सॉल्व हो जाता है। तो हमेशा ये समझना ज़रूरी है, कोई भी वीएफएक्स में काम आता है, सीजीआई ऐड करता है, सब्ट्रैक्ट नहीं करता है, ऐड करता है। आप बढ़िया से बेस दीजिए, उसके ऊपर सीजीआई पेंट कीजिए, लोग बोलेंगे भाई क्या पिक्चर बनाया है। वो नहीं करते हैं तो गोल गोल घूमते रह जाइएगा। तो ये था मेरा प्रेजेंटेशन वीएफएक्स में लाइट वर्क कैसे किया जाता है। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा, कुछ सीखने मिला, कुछ समझ में आया। अगर ऐसा है लाइक कर दे, दोस्तों शेयर कर दे, उससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं अच्छा लगा, नहीं पसंद आया, कोई बात नहीं, आप डिसलाइक दबा सकते हैं। मैं कहूँगा डिसलाइक दो बार दबाएं, उससे मुझे पता चलेगा कितना नापसंद हुआ है। मैं आपसे कहूँगा कि कमेंट लिखें, मैं हर कमेंट को पढ़ने की कोशिश करता हूँ। आपसे कहूँगा सब्सक्राइब कीजिए, बेल दबाइए अगर आप फ्री हैं तो। आपने मेरा वीडियो देखा, जान के मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।